Welcome to another short video. आज के वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ what is importance of measurement packing. Measurement packing मतलब आपने तो देखा होगा मेरे वीडियोस में हमेशा मैं यूज़ करता हूँ, रिकमेंड करता हूँ कि आप scale यूज़ कीजिए पैक करने के लिए आपके बोल्स के। मेरे पास तो काफ़ी सारे बोल्स हैं, तो काफ़ी सारे बोल्स का मुझे नॉलेज है कि कौन से वाले बोल में कौन सा वाला ब्रांड का flavour कितना ग्राम लेता है और वो क्यों ज़रूरी है, वो एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। बहुत से लोग क्रिटिक होते हैं मार्केट में है, बोल रहे हैं कि ग्राम व्राम हम लोग करते नहीं हैं, हम लोग मेजरमेंट करते नहीं हैं, बस आ, वो Hookah Buzz जितना स्मोक आउटपुट या Hookah Buzz जितना परफॉर्मेंस दिखा भी नहीं पाते हैं। कुछ थे पुराने लोग, बोलते चले गए, बट they don't, उनकी, उनकी कोई हैसियत नहीं है Hookah Buzz के सामने खड़े होके you know optimal Hookah Buzz जैसा करने का। तो लीव देम असाइड, वो अपने ही भ्रम में हैं और वो Hookah Buzz के सामने उनकी औकात नहीं है खड़े होने की। बट Hookah Buzz पे Hookah Buzz हमेशा रिकमेंड करता है मेजरमेंट packing कीजिए। मेजरमेंट packing ज़रूरी क्यों होता है वो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा और एक्सप्लेन किया भी हूँ काफ़ी वीडियोस में कि measurement packing जो होता है वो ज़रूरी क्यों होता है। कभी-कभी क्या होता है, आपको करना होता है डेंस पैक, तो आप उसको सेमी डेंस कर देते हो। If you don't do measurement packing तो आपका जो सेमी डेंस और डेंस कौन सा flavour, कोई कोई flavour semi dense pack अच्छा लगता है, जैसे afzal flavours, कोई कोई flavours जो है वो डेंस पैक में अच्छे लगते हैं। अगर कोई डार्क टोबैको है, कोई कोई अल्फा का जैसे flavour हो गए वो नॉर्मल पैक या आप कह सकते हैं अच्छा खासा एडवांस फ्लफ या फ्लफ पैक में बहुत अच्छा चल जाता है। तो अगर आप मेजरमेंट नहीं करोगे तो you will not take the right amount of tobacco in your hand. या तो आप क्या करोगे, जब आपको समझ में आएगा ये सेमी डेंस हो रहा है, अगर मुझे डेंस करना है और, अ, ये ओवर डेंस, अगर मुझे सेमी डेंस पैक करना है और मुझे, आ, मुझे लग रहा है कि मैंने टोबैको थोड़ा एक दो ग्राम ज़्यादा ले लिया है, तो what I do is basically आप वही कर दोगे यार, आप वापस उसको पैक कर दोगे, सोचोगे कि वेस्ट क्यों करना है, बट उससे आपका सेशन ख़राब हो सकता है। In Hookah Buzz we always teach and we always promote कि आपका जो हर एक सेशन है वो एकदम एग्जैक्ट प्रिसाइज एंड कंसिस्टेंट होना चाहिए। एक सेशन दूसरे सेशन पहले सेशन से ख़राब नहीं होना चाहिए, otherwise you will not learn the craft. अगर आपका वेरिएबल होता रहेगा performance up and down up and down up and down, then you are not actually learning a craft. Always your craft always is जज on the consistency your in. तो, तो मैं आज वही एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो बेसिकली मैंने आज ले लिया है ये वाला parameric bowl. This bowl is quite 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 shallow bowl, आप देख सकते हैं। अ, इसमें करीबन करीबन बारह से तेरह ग्राम होता है। बारह ग्राम अगर आप अल्फा का पैक कर रहे हो तो बारह ग्राम एंड अफजल पैक कर रहे हो तो तेरह ग्राम। तो ऐसा क्यों, अ, ये भी एक क्वेश्चन उठता है कि afzal flavour पैक कर रहा हूँ, अगर टीएसबी पैक कर रहा हूँ तो बारह ग्राम क्यों, अल्फा का पैक कर रहा हूँ तो बारह ग्राम क्यों, और अगर अफजल पैक कर रहा हूँ तो वाई थर्टीन और फोर्टीन ग्राम। सो, सो ये वाला वीडियो में, ये वाला चीज़ मैं अलग वीडियो में कवर करूंगा वाई this is. ये एक्सप्लेन कोई कर नहीं रहा है मार्केट में, बोल रहे हैं लोग एज it is grasp कर रहे हैं, बट, uh, बट अगर आपको मैं इसका मतलब नहीं समझाऊँ तो your your lot of other concept will not be cleared. So basically <clears throat> यहाँ पे मैंने ये ग्रेप और स्प्रिंग वाटर है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये वाला जो डब, ये वाला जो है इसमें मैं अफजल पैक करने वाला हूँ। दोनों ही ब्रांड्स अफजल के हैं, spring water and grape basically. तो इसमें लगता है कुछ I so thirteen grams of flavour. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ले लिया है करीबन करीबन thirteen grams of in total grape and spring water. यहाँ पे पता नहीं ऐसे ही मैंने कोई तो एक मिक्स बना लिया सुबह सुबह, तो पीते हैं लोग ग्रेप और स्प्रिंग वाटर भी। तो यहाँ पे बना लिया है, इसको मैं अच्छे से आ, क्या कह सकते हैं फ्लफ कर रहा हूँ मैं अच्छे से, इसको बहुत ही अच्छी तरीके से ये फ्लफ हो रहा है। तो इस बोल का रिकमेंडेड afzal flavour लिमिट है थर्टीन ग्राम्स। तो अगर मैं इसको ऐसे भर दूँ, ग्राम्स ऑफ जो flavour था अफजल का वो मैंने इस paramteric bowl में पैक कर दिया। आप देख सकते हैं ये अपने फुल कैपेसिटी में भर गया। और जैसे मैंने रिकमेंड किया कि अफजल जो flavour है वो सेमी डेंस वे में थोड़ा ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करता है रादर देन फ्लफ पैक। तो बेसिकली एडवांस फ्लफ पैक ही होता है, but it's in a semi dense form. तो आप देख सकते हैं पूरा जो बोल है उसने अच्छी तरह से कवर कर लिया है। और अफजल जो flavour है उसको आप टू द रिम भी कर सकते हो। अंडर पैक मत कीजिए, that depends upon bowl to bowl, under pack करना है नहीं करना है। कभी कभी कोई ओवर हीटिंग बोल होता है उसको अंडर पैक करना पड़ता है, but generally good bowls like this don't need an under pack. तो ये भी कुछ लेस देन हाफ मिलीमीटर नीचे है, विच इज़ फाइन बिकॉज उतना फॉइल ड्रैग मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। तो <clears throat> तो आप देख सकते हैं now what happens is basically जो मैं मिसकंसेप्शन क्लियर करने वाला था कि आ, मैंने यहाँ पे थर्टीन ग्राम्स लिया है। If you don't have a scale how will you जज बेसिकली कि आपने कितना ग्राम लिया है। कभी-कभी हाथ का अंदाज़ा सही होता है but it is always a sixty forty percent. कोई एक्सपीरियंस हाथ है, मैं एक ही चिलम बरसों से यूज़ कर रहा हूँ तो I might guess the absolute exact right amount, but it is not always true. और ग्राम स्केल भी होता है वो कभी कभी डिपेंडिंग अपॉन द ब्रांड वो आधा या एक ग्राम का हेर फेर कर देता है। But if you are using a bowl which you are confident, आप काफ़ी दिन से यूज़ कर रहे हो तो आपका हाथ भी उतना परफेक्ट है, उतना ही flavour निकलता है। बट जब आप मिक्स करते हो, चार से पाँच flavour मिक्स करते हो, तब आपका हाथ सही नहीं बैठता। तो it is always preferable, not necessary, but for a better session, for a very good session, for a consistent session, so that you are happy at every session of your life, your <clears throat> measurement packing is important. तो आपको इस वीडियो में मैं एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल देना चाहता हूँ। तो क्या होता है अगर मैंने measurement packing नहीं किया और मैंने अंदाजे से flavour को डब्बे से उठाया या पैकेट से उठाया, तो वो कभी तेरह ग्राम मैंने बोला है, तेरह ग्राम इज द बेस्ट, फॉर अफजल, तो अफजल का ही जो पैक है वो मैंने हाथ से उठाया तो कभी ग्यारह हो गया, कभी बारह हो गया, कभी चौदह हो गया, कभी पंद्रह हो गया, you will not know. और जब आप उसको पैक करोगे and if you have if you remember your earlier pack, earlier pack कैसे दिखता था, तो आपको आप जब नया पैक करोगे उसको लेट से फिफ्टीन ग्राम, तो आपको दो ग्राम ज़्यादा आप फिट कर दोगे उसके बोल में, and that will result to a lower performance, that will result into a lower performance. जब आप उसको ज़्यादा पैक कर दोगे तो हीट उतने अच्छी तरीके से टोबैको के बीच में नहीं पहुंचेगा और कुछ कुछ साइड्स है वो कच्चा रह जाता है। It is और जब आप इसको I am taking I am talking taking an example where you are over packing, right, कि तेरह ग्राम की जगह पंद्रह ग्राम कर दे रहे हो, सोलह ग्राम कर दे रहे हो बाय मिस्टेक नहीं, तो क्या हो जाएगा, तो आपको जो लास्ट सेशन में आपने जो तेरह ग्राम का packing किया था स्केल में, वो नहीं करके आप पंद्रह ग्राम का गलती से कर रहे हो, तो उसमें क्या हो जाएगा कि you will not get the exact session. उसमें आपका जो ड्यूरेशन होता है सेशन का वो कम होगा और आपका क्लाउड आउटपुट भी कम होगा, because आपका हीट और डायरेक्ट आपका हीट, अब आप जब उसको डेंस पैक करते हो, आप ऊपर तो अपना जो नॉर्मल कोल रख रहे हो, प्रोवोस रख रहे हो, क्लाउड रख रहे हो, हीट कंसिस्टेंट है, बट आपका जो flavour है वो उतना ज़्यादा स्पेस नहीं दे रहा है हीट को जाके उसमें से ग्लिसरीन निकाल के, उसमें से flavour प्रोफाइल निकाल के आपके मुंह तक उतना ज़्यादा flavour पहुंचाने का। It is as good as कि आपने एक कप चाय में दो चम्मच शक्कर डाला या एक कप चाय में तीन चम्मच शक्कर डाला। So there is a difference, right? There is a difference in sweetness, there is a difference in flavour. चाय ओवरली मीठा भी लग सकता है या फिर एनहांस कर सकता है, but in hookah the more the flavour the more the experience, क्योंकि हुक्के में flavour को उभर के आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो that's why measurement packing is important, because एक बार आप फिगर आउट कर लेते हो कि सीमेंट पैक करके कि आपका बोल का, फनल बोल का बेसिकली कैपेसिटी कितना है और कितना रहना चाहिए, एंड you have experience कि हाँ ये flavour जो अभी आ रहा है, ये जो मैंने पैक किया ये एकदम परफेक्ट है, मुझे ये ग्राम जो है थर्टीन ग्राम या फोर्टीन ग्राम जो भी आपका बोल है उस हिसाब से आ, मुझे हमेशा इसी में packing करना चाहिए। You will notice that you will always get the consistent flavour and consistent smoke. अगर आपने अंडर पैक कर दिया, let's say thirteen gram recommended है और आपने बारह कर दिया, ग्यारह कर दिया, तो क्या हो जाता है, यहाँ से मैंने अगर एक ग्राम निकाल दिया और मैंने बिना मेजरमेंट किए बारह बारह ग्राम या ग्यारह ग्राम कर दिया, तो बेसिकली क्या होगा, जब आपको रीडिस्ट्रीब्यूट करोगे तो कहीं पे थोड़ा कम हो जाएगा, कहीं पे थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, और या फिर अगर आप उसको इवन आउट करने का ट्राई करोगे तो आपके लीव्स के बीच में यहाँ पे स्पेसेस हो जाएंगे, ऐसे ऐसे स्पेसेस हो जाएंगे। What will happen is ऊपर से हीट पड़ेगा और आपके टोबैको, जो टोबैको है उसको हीट अब्जॉर्ब करना चाहिए। आपका बोल का जो बेस है वो हीट अब्जॉर्ब कर लेगा and it will result into a slightly shorter session. Again, that is not optimal in Hookahbuzz. We teach optimal things. So that's why measurement packing is important. लंबा हो गया कि वीडियो मुझे पता नहीं, बट इसको इतना डीप में एक्सप्लेन करना ज़रूरी था बिकॉज uh, अगर मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा तो आपका थॉट क्लियर नहीं होगा। I don't know that if you wanted this video और not, but definitely अगर आप ये वाले वीडियो को सुनेंगे तो एक कॉन्सेप्ट से सौ कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं, एक कॉन्सेप्ट से सौ कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं, एक कॉन्सेप्ट से वो कॉन्सेप्ट भी क्लियर होता है जो क्वेश्चन आपको फ्यूचर में आने वाला था। सो होप्स आपको ये वाला वीडियो पसंद आया, आपको measurement packing का इंपॉर्टेंस समझ में आया होगा। Like, comment and subscribe to my channel. और ये है मेरा hundred video on Hookah Buzz. So I am really happy मैंने हंड्रेड वीडियोस कंप्लीट कर दिए। Like, comment, subscribe to my channel and Hookahbuzz ten को भी जाके इंस्टाग्राम पे फॉलो कर दीजिए। मैं आपको मिलता हूँ फिर किसी अगले वीडियो में।